Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग नोट करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस और ये अपना होगा chapter 14 reproduction in animals. और यहाँ पे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में जो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, ये हमारे पास है, कहता है distinguish between asexual and sexual reproduction. दोनों में हमको यहाँ पे डिफरेंस लिखने हैं। तो हम लोग यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में डिफरेंस नोट करेंगे। हम लोग एक तरफ यहाँ पे नोट कर लेते हैं ए सेक्सुअल Reproduction और दूसरी ओर लेते हैं सेक्सुअल Reproduction. तो फर्स्ट हम लोग यहाँ पे लिखेंगे the production of young ones by a single parent without the formation and fusion of gametes. देखिए यहाँ पे सिंगल पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट हुआ करता है और यहाँ पे गैमेट्स का फॉर्मेशन नहीं होता है और ना ही उसका फ्यूजन होता है। क्लियर। दूसरी ओर हम यहाँ पे नोट करेंगे सेक्सुअल Reproduction में production of young ones by the formation and fusion of gametes by two parents. यहाँ पे टू पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट हुआ करता है और जो गैमेट्स बनते हैं ना उसका यहाँ पे फ्यूजन होगा और फ्यूजन के बाद हमारा यहाँ पे यंग वंस बना करता है। दूसरा डिफरेंस हम लोग यहाँ पे क्या नोट करेंगे, the young ones are genetically identical to the parent. देखिए ए सेक्सुअल Reproduction में जो यहाँ पे यंग वंस बना करता है ऑफ स्प्रिंग्स, वो क्या होता है ना, आइडेंटिकल होता है, यानी कि बिल्कुल आपका सेम होता है पेरेंट के जैसा, कॉपी आप कह सकते हैं, जस्ट कॉपी हुआ करता है। ओके, तो जेनेटिकली आइडेंटिकल होता है, लेकिन यहाँ पे सेक्सुअल Reproduction में ऐसा नहीं होता है। The young ones are not genetically identical to the parents. जो पेरेंट्स होते हैं उसके जैसे बिल्कुल नहीं मैच करते हैं। ये हम लोग ध्यान रखेंगे, कुछ ना कुछ वहाँ पे डिफरेंस देखने को हमको मिल ही जाता है। ओके, तो ये बेसिक सा हमारा डिफरेंस हुआ यहाँ पे asexual and sexual Reproduction में। सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास है और यहाँ पे क्या कहता है, how is reproduction carried out in hydra. जो हमारा हाइड्रा है ना उसमें Reproduction किस प्रोसेस से हुआ करता है। हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे in hydra reproduction is carried out by the process of budding. Budding process से यहाँ पे Reproduction हुआ करता है किसमें, तो हाइड्रा में। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन होगा ये थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, कहा गया है how is fertilization in a hen different from fertilization in frog. देखिए फ्रॉग में जो फर्टिलाइजेशन हुआ करता है वो हैन में जो फर्टिलाइजेशन होता है उससे किस तरह से डिफरेंट है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल में यहाँ पे नोट करेंगे, हैन में जो फर्टिलाइजेशन हुआ करता है वो इंटरनल हुआ करता है, लेकिन जो फ्रॉग में होता है वो हमारा यहाँ पे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हुआ करता है। क्लियर, ये हमारा हो गया। और अगला जो हमारा है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे क्या कहता है, ये कह रहा है हम लोगों से state the difference between oviparous and viviparous animals. तो ये भी इजी है, इसको हम लोग कैसे यहाँ पे नोट करेंगे। देखिए एक तरफ हम लोग यहाँ पे ले लेंगे विविपेरस एनिमल्स और दूसरी तरफ लेंगे ओविपेरस एनिमल्स।
नोट करेंगे हम लोग यहाँ पे फर्स्ट में विविपेरस एनिमल्स की तरफ। These types of animals give birth to their young ones. Example लेंगे cows, goat, human beings etcetera. यहाँ पे जो हमारा विविपेरस एनिमल्स होते हैं ना, वो आ, क्या करते हैं ना, बच्चे को जन्म दिया करते हैं, ठीक है, give give birth to their young ones. लेकिन ओविपेरस एनिमल्स में यहाँ पे एग्स दिया करता है ना। These types of animals lay eggs, ये क्या करते हैं ना, एग्स देते हैं। और तो ये हमारा बेसिक सा डिफरेंस हो गया यहाँ पे, ठीक है। ओविपेरस में क्या हो रहा है ना, एग्स दे रहे हैं, और यहाँ पे विविपेरस में हमारा अब बच्चे को जन्म दे रहे हैं। दोनों में बेसिक डिफरेंस है, और भी डिफरेंसेस हैं, लेकिन हम यहाँ पे क्या किए ना, केवल एक ही डिफरेंस को नोट किए हैं। आप यहाँ पे और भी डिफरेंस इसमें नोट कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि क्वेश्चन हमारा यहाँ पे शॉर्ट है, इसीलिए क्योंकि इसमें और भी डिफरेंस हमारा यहाँ पे आ सकता है, राइट। तो चलिए अगला हमारे पास जो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है इसको देखेंगे। और यहाँ पर क्या कहा गया है, why is the number of eggs laid by frogs at a time much higher than those laid by a hen. यहाँ पे कह रहा है ना कि जो फ्रॉक्स यहाँ पे अंडे देते हैं ना, उसकी संख्या बहुत ज़्यादा हुआ करता है, लेकिन जो हेंस यहाँ पे अंडे देते हैं ना, उसकी संख्या बहुत कम हुआ करती है। किसके रिस्पेक्ट में, तो फ्रॉक्स के रिस्पेक्ट में। यानी फ्रॉक्स जितने अंडे देते हैं एक बार में ना, उस उसके रिस्पेक्ट में कहीं कम अंडे देते हैं कौन, हमारे हेंस। अब यहाँ पे इसके पीछे का क्या रीज़न है हम लोग नोट करेंगे। This is so because a hen lay eggs on land and takes care of them during incubation period. देखिए जो हेंस होते हैं वो क्या करते हैं, जब भी हेंस यहाँ पे अंडे देते हैं तो वो लैंड में दे रहे होते हैं और उसका केयर करते हैं, ठीक है, उसका केयर करते हैं। और यहाँ पे जो दूसरा है फ्रॉग के केस में ऐसा नहीं होता है। Most of the eggs of a frog are destroyed by the time tadpole come out. देखिए जब टेडपोल्स यहाँ पे आते हैं ना, उसी के दौरान बहुत सारे एग्स यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। किस केस में, तो हमारा फ्रॉग वाला केस में। इसलिए फ्रॉक्स जो है ना, वो जो एग्स हैं वो बहुत ज़्यादा मात्रा में दिया करते हैं एज कंपेयर टू हैंड्स। ये हमारा क्लियर हो गया। और सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है, how how will you differentiate between a zygote and an embryo. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, एक लाइन में आंसर हमारा हो जाएगा। हम लोग लिखेंगे zygote is zygote is unicellular while embryo is multicellular. बस ये हम लोग नोट करेंगे कि जायगोट हमारा यूनिसेलुलर हुआ करता है, एक ही सेल का बना हुआ करता है, लेकिन एम्ब्रायो जो होते हैं, जायगोट हमारा एक ही सेल का बना हुआ करता है, लेकिन जो एम्ब्रायो होता है ना वो मल्टी सेलुलर होता है। यानी कि यहाँ पे जो जायगोट है वो आपस में वो डिवाइड होते जाते हैं, डिवाइड होकर के वहाँ पे ग्रुप्स ऑफ सेल बना करता है, इसलिए इसको हम लोग एम्ब्रायो कह रहे होते हैं और ये हमारा मल्टी सेलुलर हो जाता है।
तो ये बेसिक सा डिफरेंस हमने नोट किया। और चलिए नेक्स्ट हम यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, जो कि है, ये कह रहा है it is the mother who gives birth to a child, how do children then get features of both the parents. आप देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है ना, मदर जो है ना बच्चे को जन्म देते हैं, लेकिन जो बच्चे होते हैं यानी यंग वंस जो होते हैं उसमें पेरेंट्स के यानी दोनों पेरेंट्स के यानी मदर और फादर दोनों के कैरेक्टर्स हम लोग देख पाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है कि एक जो बच्चा जन्म लेता है उसमें हम लोग फादर और मदर दोनों के कैरेक्टर्स को देखते हैं, बट जबकि यहाँ पे बच्चे को जन्म कौन दे रहा होता है, मदर दे रहा होता है। तो केवल मदर का कैरेक्टर्स देखना चाहिए, लेकिन वहाँ पे फादर का भी कैरेक्टर आपको देखने को मिलता है। इसके पीछे का क्या रीज़न है ये हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे। आंसर में लिखेंगे a child gets genes from its father and mother both. जो यहाँ पे जो चाइल्ड यहाँ पे जन्म लेता है ना, वो जीन्स कहाँ से लेता है, तो उसमें जो जीन्स आते हैं वो फादर और मदर दोनों से आते हैं। अब ये जीन्स क्या होता है, तो genes are responsible for the inheritance of characters from parents to their young ones. यानी कि जो भी कैरेक्टर्स हमको यहाँ पे चाइल्ड में देखने को मिलते हैं यंग वंस में, वो किसके वजह से, तो जीन्स के वजह से। और जीन्स कहाँ से आता है, तो फादर और मदर दोनों से आया करता है, इसलिए दोनों का कैरेक्टर हमको यहाँ पे देखने को मिल जाता है किसमें, अ, अ चाइल्ड में। तो ये हमारा क्लियर हो गया। ओके, अब यहाँ पे हमने सारे क्वेश्चंस को देख लिया है short answer type. So thanks for watching, have a glorious day ahead. Like this video, share with others and do some comments.